Welcome to V classes guys. दोस्तों आज से हमने स्टार्ट करी है स्पेशल बैच झारखंड जीएस के लिए। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि झारखंड जो जीएस कंप्लीट करने का प्रोसीजर है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो चैप्टर है खंड वन में झारखंड एक अवलोकन, जिसमें कि झारखंड का सामान्य परिचय और झारखंड के राजनीति राजकीय प्रतीक, झारखंड की जनसंख्या जो सेंसस है 2011 से रिलेटेड, ठीक है, तो ये तीनों कवर करनी पड़ती है अपने को, ठीक है। तो झारखंड एक अवलोकन खत्म हो जाती है। फिर उसके बाद झारखंड का इतिहास पढ़ना पड़ता है दोस्तों, फिर झारखंड में विभिन्न शासन व्यवस्थाएं पढ़नी पड़ती है, झारखंड के भूमि संबंधी कानून पढ़ने पड़ते हैं, झारखंड की प्रमुख नीतियाँ पढ़नी पड़ती है, झारखंड का कला एवं संस्कृति पढ़नी पड़ती है दोस्तों, ठीक है। झारखंड का जियोग्राफी पढ़ना पड़ता है, इन्वायरमेंट पढ़ना पड़ता है, है ना, इकोनॉमी झारखंड का अर्थव्यवस्था जो है पढ़ना पड़ता है, मिसलेनियस कुछ देख लेंगे, ठीक है। झारखंड के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो, झारखंड की राज व्यवस्था है, तो ये सारे के सारे जो है हम लोग टॉपिक वाइज कवर करने वाले हैं जब तक आपके एग्जाम्स नहीं हो जाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक ही वीडियोज़ में सारा है, सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है, जिसमें कि प्रीवियस प्लस एक्सपेक्टेड क्वेश्चन दोनों हैं। अभी तक जितने भी झारखंड का सामान्य परिचय से क्वेश्चन पूछे पूछे गए हैं दोस्तों एक नंबर के, वो यहाँ क्वेश्चंस हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है Jssc रेलवे एसएससी की से रिलेटेड जितने भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं दोस्तों, तो उसके सिलेबस को टॉपिक वाइज कवर की जाती है। तो सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लेंगे ताकि आपको जो है दोस्तों बेनिफिट मिलता रहे। देखिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो अभी स्टार्ट करने से पहले, सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सिलेबस की जानकारी दे दूँ थोड़ी सी, ठीक है। देखिए सिलेबस जो है, पेपर जो पूछने वाले हैं दोस्तों वो तीन पेपर पूछने वाले हैं, वो एक ही एक ही एक ही दिन में होगा, तीन पालियों में। तो मैं आपको बता दूं कि जो पहला पेपर होगा दोस्तों वो लैंग्वेज से रिलेटेड होगा, भाषा ज्ञान से संबंधित होगा, ठीक है, जिसका जो कुल प्रश्न है दोस्तों वो 120 होगा, है ना। और टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो दो घंटे की होगी, ओके। उसमें जो पूछने वाले हैं दोस्तों वो हिंदी भाषा ज्ञान, जिसमें कि सिक्सटी क्वेश्चन होंगे। फिर होता है अंग्रेजी भाषा ज्ञान, जिसमें कि सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे। दोस्तों इनकी तैयारी के लिए, इंग्लिश और हिंदी की तैयारी के लिए मैं आपको बस इतना इतना सा बता दूं कि जो ग्रामर पार्ट्स होते हैं ना, बेसिक ग्रामर जो होते हैं वो कवर कर लो, ये सिंपल हो जाते हैं। इसमें जो इसमें है थर्टी परसेंट जो है एवरेज मार्किंग लाना है आपको, बस सेलेक्ट हो जाते हैं, मतलब कि पास हो सकते हैं। सेकेंड पेपर की बात करें दोस्तों तो जान जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा, ठीक है, अपनी जो लैंग्वेज है झारखंड की भाषाएँ हैं, तो ये दी गई है, सौ क्वेश्चंस होंगे दोस्तों, ठीक है, सौ प्रश्न होंगे, जिसमें कि जो टाइम ड्यूरेशन होगा दोस्तों वो दो घंटे की सेम है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि इसमें दोस्तों क्या-क्या जो है वो लैंग्वेज यूज़ किया है, ठीक है, क्षेत्रीय भाषा जो है वो क्या-क्या है, इसमें क्या पढ़ना है अपने को, ठीक है। यहाँ देख सकते हो कि उर्दू, संथाली, बांग्ला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया। इसमें मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इसमें हिंदी नहीं है। इस बार जो है वो झारखंड सरकार ने हिंदी को आउट कर आउट कर दिया है, तो हिंदी को नहीं करना है दोस्तों हमको क्षेत्रीय भाषा में, ठीक है। ये सारे के सारे जितने आप देख सकते हो इतने में से अपने को कवर करना है। मैं आपको बता दूं कि नागपुरिया या तो फिर आप खोरठा ले लो, ठीक है। नागपुरिया लेके पढ़ो या तो फिर खोरठा लेके पढ़ो, ये बहुत ही बेनिफिट आपके लिए रहने वाला है। क्योंकि दोस्तों मैं बता दूं कि जितने भी और भी Jssc में एग्जाम्स आने वाले हैं उसमें दोस्तों आप ये कंपैरिजन करके ज़रूर पढ़ना, क्योंकि अगर इसमें अगर इसमें अगर खड़िया है तो हो सकता है हो सकता है कि दोस्तों और भी झारखंड स्टेट के जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें खड़िया ना पूछे। तो दोस्तों आपको नागपुरिया या फिर कुछ और जैसे कि सारे सारे डिपार्टमेंट्स में जो भी लैंग्वेज क्षेत्रीय भाषा पूछने वाले हैं उनको आप कवर कर लेना, ठीक है। पत्र थ्री की बात करें दोस्तों तो इसमें जो है सामान्य ज्ञान जो है जनरल नॉलेज पूछे जाएंगे, जिसमें कि 150 क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और दो घंटे के टाइम होंगे, जिसमें क्या पूछे जाएंगे दोस्तों कि सामान्य अध्ययन है ना तीस प्रश्न होंगे, ठीक है, और सामान्य विज्ञान जो साइंस है वो बीस प्रश्न होगा, मैथमेटिक्स है जो वो बीस प्रश्न का होगा, और ये दोस्तों ये रीजनिंग है जो बीस प्रश्न का होगा, और ये कंप्यूटर ज्ञान जो है Computer knowledge से रिलेटेड बीस क्वेश्चन होंगे, और झारखंड ज्ञान संबंधित दोस्तों चालीस प्रश्न होंगे, ठीक है। तो मैं जो कवर कर रहा कर रहा हूँ दोस्तों वो मैं आपको बता दूँ कि सामान्य ज्ञान, ठीक है, साइंस की क्वेश्चन, साइंस का क्लास भी मैं लूँगा दोस्तों, टॉप थर्टी करके मैं सीरीज चलाने वाला हूँ, ठीक है। गणित की बात करें तो बेसिक्स टेंथ लेवल का आएगा, आप मैनेज कर सकते हो। फिर मैं रीजनिंग भी क्लास देता हूँ दोस्तों, ठीक है। कंप्यूटर उसी चीज़ में हो जाता है जो जीएस पढ़ाता हूँ उसी में आपको जो है वो कंप्यूटर देखने को मिलेगा, ठीक है। और झारखंड ज्ञान संबंधित जो आज हम लोग क्लास करने वाले हैं वो झारखंड से रिलेटेड, ठीक है। तो सारे के सारे जो है हमारे चैनल पे जो दोस्तों तैयारी हो जाती हो, होती है, तो आप ध्यान रखना। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपको सिलेबस डीपली थोड़ी सी जाननी है तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए मैं थोड़ी सी सिलेबस को बता देता हूं दोस्तों, ठीक है। सामान्य अध्ययन में आपको बस यही करना है कि समसामयिक घटना जो है, करंट अफेयर, वैज्ञानिक पर जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी होता है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, भारतीय भाषाएँ हैं, पुस्तक है, ठीक है, आर्थिक दृष्टि, स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि, प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था, देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, सामुदायिक विकास, पंचवर्षीय योजनाएं। तो दोस्तों पंचवर्षीय योजनाएं के लिए भी क्वेश्चन हमने तैयार कर ली है, तो इसको भी मैं अपलोड कर दूंगा, उसको भी देख लेना, ठीक है। और सामान्य विज्ञान आप देख सकते हो, गणित है, मानसिक क्षमताएं हैं, कंप्यूटर है, और यहाँ झारखंड राज्य से संबंधित है दोस्तों। तो झारखंड राज्य से संबंधित आज हम लोग झारखंड एक अवलोकन सिर्फ करने वाले हैं, उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं झारखंड का इतिहास, ठीक है, फिर भूगोल देखेंगे, ठीक है, आर्ट आर्ट एंड कल्चर देखेंगे, लैंग्वेजेस देखेंगे, ठीक है, और फिर खनिज जो है खनिज स्थान, खनन, उद्योग, राष्ट्रीय आंदोलन, झारखंड का योगदान, विकास योजनाएं, खेल खिलाड़ी, है ना, ये सब सारे के सारे हम लोग क्वेश्चंस को कवर करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो लाइक से सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, ताकि जो है वीडियोस में देता रहूं तो आप तक पहले पहुंच सके और आप उसका बेनिफिट उठा सको। दोस्तों मैं अब पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन जो है दोस्तों इसमें लिखा हुआ है झारखंड राज्य का गठन कब हुआ, ओके। यहाँ पे ऑप्शन है पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर टू थाउजेंड one, thirty November two thousand one, thirty November two thousand. तो दोस्तों सबको पता होगा पंद्रह नवंबर दो हज़ार, ये option will be right answer of this question, ठीक है। और दोस्तों जब ये पंद्रह नवंबर दो हज़ार को गठन हुआ था दोस्तों, तो देश का ये ट्वेंटी एट्थ स्टेट था, ठीक है, अट्ठाईसवां राज्य था, ठीक है, आपको ये भी याद रखना है। मैं जो हूँ दोस्तों एक्स्ट्रा भी आपको देने वाला हूँ, ठीक है, तो एक्स्ट्रा भी गेन करना, यहाँ तो जो क्वेश्चन है वो तो एक नंबर है, लेकिन एक्स्ट्रा मैं देने वाला हूँ वो दो चार क्वेश्चन आपको बेनिफिट यूजफुल रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, झारखंड राज्य की उपराजधानी बताना है, ठीक है। तो उपराजधानी की बात करें दोस्तों तो ये दुमका था, ठीक है। आ, ये भी क्वेश्चन जो है दोस्तों वो पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं और बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। देखिए झारखंड की राजधानी के रूप में कौन जाना जाता है, तो दोस्तों ये ऑप्शन देख सकते हो रांची, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, ये तो सिंपल क्वेश्चन हैं, सारे के सारे क्वेश्चन है दोस्तों। झारखंड एक अवलोकन, ठीक है, झारखंड एक अवलोकन से हमने सारे क्वेश्चंस को कवर किया है, ठीक है। झारखंड एक परिचय से हमने सारे क्वेश्चंस को एड ऑन किया है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। और जो एक्सपेक्टेड और प्रीवियस, ठीक है, दोनों चीज़ हमने कवर किया है। यहाँ से क्वेश्चंस आपको बाहर देखने को नहीं मिलेंगे आपके एग्जाम्स में, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि झारखंड की भौगोलिक स्थिति, ठीक है। तो झारखंड की भौगोलिक स्थिति क्या हो, क्या है दोस्तों, आपको बताना है कि उत्तर अक्षांश की क्या है, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि झारखंड राज्य की भौगोलिक स्थिति उत्तर अक्षांश की क्या है, ठीक है। तो उत्तर अक्षांश की बात करें दोस्तों तो इक्कीस, यहाँ पे आप ऑप्शन बी ऑप्शन देख सकते हो कि 21 डिग्री है ना, 21 डिग्री अंठावन दस से लेके 25 डिग्री उन्नीस पंद्रह, ठीक है। तो ये बी ऑप्शन भी right answer of this question, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। आपको जो समझ में नहीं आ रहा है वो वीडियो को स्टॉप करके आप एक बार देख सकते हो, ठीक है। हम लोग जल्दी जल्दी से कंप्लीट करने वाले हैं। अब देखिए झारखंड राज्य की भौगोलिक स्थिति पूर्वी देशांतर बताना है, ठीक है। वो तो उत्तरी थी, अब पूर्वी देशांतर को बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये ऑप्शन देख सकते हो, ठीक है, तिरासी डिग्री नाइनटीन फिफ्टी से eighty, eighty seven degree fifty seven, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों पूर्वी देशांतर है, ठीक है, झारखंड की, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, और ये सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। झारखंड राज्य का विस्तार उत्तर से दक्षिण में कितना है? अब आपको बताना है कि झारखंड राज्य का जो विस्तार है उत्तर से दक्षिण में कितना किलोमीटर है, ओके। तो दे-, देखिए दोस्तों उत्तर से दक्षिण जो है वो थ्री एटी किलोमीटर है, ओके, आपको याद रखना चाहिए, ओके। अब बात करते हैं दोस्तों कि झारखंड राज्य का विस्तार जो है पूर्व से पश्चिम की ओर कितनी है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 463 किलोमीटर, ठीक है, ए ऑप्शन भी right answer of this question, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों कि झारखंड की भौगोलिक सीमाएं जो है उनका क्रम किस प्रकार है, आपको ये बताना है, राइट क्रम बताना है आपको दोस्तों, ठीक है। झारखंड की भौगोलिक सीमाएं का क्रम, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो उत्तर में उड़ीसा, दक्षिण में बिहार, पश्चिम में पश्चिम बंगाल तथा पूर्व में छत्तीसगढ़। ये क्वेश्चन है, ये सेकंड है, थर्ड है, या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आपको क्या लगता है दोस्तों? तो मैं आपको बताया दोस्तों, आपको, आप सबको पता होगा, ये सिंपल क्वेश्चन है। फिर भी देखिए उत्तर में बिहार है, ठीक है, बी ऑप्शन आप देख सकते हो ना, उत्तर में बिहार है, ओके, दक्षिण में उड़ीसा है, पूर्व में पश्चिम बंगाल है तथा पश्चिम में जो है दोस्तों छत्तीसगढ़ एवं यूपी है। दैट मीन्स जो है बी ऑप्शन जो है वो राइट आंसर रहने वाला है मेरा, ठीक है।
तो आप ठीक से देख लेना, उत्तर में बिहार, दक्षिण में उड़ीसा, पूर्व में पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में छत्तीसगढ़ यूपी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए झारखंड राज्य का क्षेत्रफल जो है दोस्तों वर्ग किलोमीटर में कितना है, ठीक है। तो स्क्वायर किलोमीटर में कितना है मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप seventy nine thousand seven one four जो ए ऑप्शन देख सकते हो, आ, इतना जो है दोस्तों वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। वर्ग किलोमीटर जो है दोस्तों, ठीक है, ये ऑप्शन जो है दोस्तों वो क्लोज दे सकता है, ठीक है, क्योंकि आप जो है वो बी, आप जो है दोस्तों सी या डी ग्रुप का देने वाले नहीं हैं, ठीक है। आप जो है वो ऑफिसर, पदाधिकारी जो रैंक के जो ऑफिसर्स होते हैं दोस्तों, उनका एग्ज़ाम देना है आपको और एक ही एग्ज़ाम्स है, तो उसमें जो है वो जो क्वेश्चन सेटअप करेगा दोस्तों, क्वेश्चन जो सेटर होगा, सेट जो करेगा क्वेश्चन आपका, वो जो है ऑप्शन इस तरीके से कुछ सेट करने वाला है, जैसे कि मतलब क्लोज सेट करने वाला है, क्लोज। दोस्तों इसमें जो है कि एक ही एग्जाम्स है तो बच्चों को, स्टूडेंट्स को छांटना भी तो है, ठीक है। तो ए ऑप्शन भी right answer of this question, ठीक है। तैयारी अपनी जम के रहेगी दोस्तों, तो कैसा भी एग्जाम्स हो वो क्लियर होना ही है, okay, as you know that. Jharkhand राज्य का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है, ठीक है। तो हमारा जो पूरा टोटल देश है ना, तो पूरा टोटल देश का जो एरिया है, तो उसके एरिया का जो झारखंड का एरिया है दोस्तों कितना है ये कहना चाहता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि जो 2.42% ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो 2.42%, ठीक है। ये ए और बी ऑप्शंस में दोनों सेम हो गए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। 2.42% जो है दोस्तों देश के कुल क्षेत्रफल का प्रतिशत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड राज्य की ग्रामीण क्षेत्रफल कितनी है। झारखंड राज्य की ग्रामीण क्षेत्रफल कितनी है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आप ये ए ऑप्शन देख सकते हो सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर, A option B right answer of this question. दोस्तों ये सारे के सारे ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आपने अगर एग्जाम्स दी है झारखंड में और आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस भी आप अगर करते हो तो आपको पता होगा दोस्तों कि ये सारे के सारे क्वेश्चन जो भी मैं करवा रहा हूँ यहाँ से क्वेश्चंस आपको ज़रूर देखने को मिले होंगे प्रीवियस ईयर पेपर में। और आगे भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जितने भी आने वाले हैं दोस्तों वो बहुत ही यूज़फुल रहने वाला है, ठीक है। तो झारखंड राज्य ग्रामीण जो क्षेत्रफल है दोस्तों वो सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में झारखंड राज्य की शहरी क्षेत्रफल कितनी है। अब जो है शहरी क्षेत्रफल की बात करते हैं तो बहुत ही कम है, आपको ध्यान में रखना है। तो one thousand and seven nine two वर्ग किलोमीटर, कौन सा है वन सेवन नाइन टू वर्ग किलोमीटर, आपको याद रखना है, ठीक है। और <clears throat> देखिए अगर आपको शहरी क्षेत्रफल और ग्रामीण क्षेत्रफल में कन्फ्यूज़न होता है तो आपको बस दिमाग में ये रखना है कि ग्रामीण क्षेत्रफल का जो परसेंटेज है बहुत ही हाई है, मतलब कि 70% तो दोस्तों वो ग्रामीण एरिया में रहते हैं झारखंड में, ठीक है। शहरी क्षेत्र में तो मात्र 20 से 25% ही रहते हैं, 75 से 80% तो ग्रामीण है झारखंड में और 20 से 25% जो है दोस्तों वो शहरी है मात्र, ठीक है।
तो आपको ऐसे कोरिलेट करके पढ़ना है तो आपको शहरी और ग्रामीण में कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। अब जो क्वेश्चन है इसमें झारखंड के राज्यपाल के बारे में पूछा गया था, लेकिन रमेश बैस जी हैं। अभी जो है द्रौपदी मुर्मू जो है वो अभी उनका कार्यकाल ख़त्म हो चुका है। तो अभी जो है दोस्तों रमेश बैस हैं झारखंड के राज्यपाल, ठीक है, रमेश बैस, ठीक है, ओके। तो सॉरी फॉर दैट कि हमने इसको कवर नहीं किया हुआ है, लेकिन रमेश बैस आपको याद रखना है झारखंड के राज्यपाल, ठीक है। <clears throat> झारखंड के मुख्यमंत्री के बारे में आपको बताना है। तो झारखंड के मुख्यमंत्री की बात करें दोस्तों तो हेमंत सोरेन जी हैं। पहले मुख्यमंत्री की बात करें तो बाबूलाल मरांडी, और अभी जो पूर्व पूर्व सीएम थे, पूर्व मुख्यमंत्री थे दोस्तों वो रघुवर दास, ठीक है। तो अभी जो प्रेजेंट में हमारे जो झारखंड के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों वो हेमंत सोरेन हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट में है झारखंड वर्तमान में, झारखंड के वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष कौन है? तो <clears throat> विधानसभा अध्यक्ष की बात करें दोस्तों तो रविंद्रनाथ महतो। <clears throat> यहाँ पे ये ऑप्शन देख सकते हो, ये रविंद्रनाथ महतो हैं दोस्तों जो झारखंड वर्तमान में विधानसभा का अध्यक्ष हैं, ठीक है। और और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो द्रौपदी मुर्मू थी दोस्तों वो आपसे पूछा जा सकता है कि अभी जो क्वेश्चन क्वेश्चन था दोस्तों ये आ, ये गवर्नर का, मैं आपको बता दूं कि झारखंड जो झारखंड में जो है आपको आपसे पूछ दिया जाए कि द्रौपदी मुर्मू जी है, मुर्मू जी का जो है वो कौन सा कार्यकाल था, मतलब कि आ, कौन सा कार्यकाल था दोस्तों, तो आपको बताना है कि आठवें थे, ठीक है। तो आठवें क्रम के जो हैं, आठवें क्रम के ये गवर्नर गवर्नर थे द्रौपदी। अब जो है वो नवें रमेश बैस के रूप में आए हैं, ठीक है। <clears throat> और और बात करते हैं दोस्तों विधानसभा की, यहाँ तो हो गई है। और देखिए कार्यवाहक, देखिए मैं बता दूं कि जो विधानसभा अध्यक्ष जो होते हैं दोस्तों, ये तो विधानसभा अध्यक्ष हैं, लेकिन इनके साथ जो है कार्य कार्यवाहक सहित जो ग्यारहवें अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, कार्यवाहक भी होते हैं दोस्तों इसमें जो इलेवन अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, आपको याद रखना है। और भी क्वेश्चंस हैं जो एक्स्ट्रा बताते रहूँगा मैं आपको, ठीक है। और और दोस्तों मुख्यमंत्री के पद पे अभी तक कितना आसीन हुए हैं दोस्तों, तो सिर्फ जो है वो छः व्यक्ति हैं जो छः व्यक्ति हैं जो सीएम जो झारखंड के पोस्ट है, झारखंड में जो है सीएम के पोस्ट पे अभी तक छः हैं वो बन चुके हैं, ठीक है। सीएम जो है झारखंड में अभी तक छः बन चुके हैं, ठीक है, आपको याद रखना है। और हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों कि झारखंड राज्य के नेता प्रतिपक्ष के रूप में कौन माने जाते हैं, ठीक है। तो नेता प्रतिपक्ष के रूप में जो माने जाते हैं दोस्तों बाबूलाल मरांडी जी हैं, ठीक है। और ये जो हैं दोस्तों वो बीजेपी से, बीजेपी पार्टी से हैं, ठीक है। अभी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए झारखंड के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है ना, chief justice of Jharkhand, chief justice of Jharkhand कौन है दोस्तों, आपको ये बताना है, ठीक है। <clears throat> तो डॉक्टर रवि रंजन जी हैं, आपको पता होना चाहिए, ये ऑप्शन बी राइट आंसर क्वेश्चन। और दोस्तों ये जो है तेरहवें हैं, ठीक है। तो जो है मैं आपको बता दूं कि ये जो है thirteenth chief justice of Jharkhand है, आपको याद रखना है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि रविंद्र रवि रंजन जी हैं वो मुख्य न्यायाधीश के तौर पे हैं, तो वो जो है कौन से नंबर के हैं, तो आपको थर्टीन याद रखना है, तेरह, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, झारखंड राज्य का उच्च न्यायालय हाई कोर्ट कहाँ है दोस्तों? तो ये सबको पता है, रांची में है दोस्तों, ठीक है। है झारखंड का जो हाई कोर्ट है देश में, टोटल देश में कौन सा स्थान पे ये रखता है अपने आप को, पोजीशन कितने पे है दोस्तों? तो इक्कीसवां है, ठीक है। तो इक्कीसवां हाई कोर्ट है दोस्तों जो है झारखंड का आता है पूरे देश, पूरे देश की बात करें तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो क्वेश्चन है, झारखंड राज्य की विधायिका सदनीय है, मतलब कि कौन सी सदनीय, एक सदनीय है, द्विसदनीय है, एक सदनीय द्विसदनीय दोनों है, इनमें से कोई नहीं। क्या ऑप्शन होने वाला है दोस्तों? मैं आपको बता दूं कि जो एक सदनीय है दोस्तों, ठीक है, एक सदनीय है झारखंड विधायिका, ठीक है। विधायिका जो सदनीय होती है वो एक, एक सदनीय है, सिंगल सिटीजनशिप, ठीक है। अब जिसको याद रखना है सिंगल, सिंगल से आपको याद रखना है एक दिवसीय, एक सदनीय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि झारखंड राज्य की विधानसभा सीटें कितनी है, आपको ये बताना है, ठीक है। झारखंड राज्य की विधानसभा सीटें कितनी हैं दोस्तों, आपको ये बताना है। मैं आपको बता दोस्तों कि जो है बी ऑप्शन देख सकते हो 82 है, ठीक है। 82 कैसे है दोस्तों, 81 जो है, 81 जो है दोस्तों इलेक्टेड होता है, ठीक है। 81 जो है इलेक्टेड होता है और 1 जो होता है, होता है दोस्तों वो नॉमिनेटेड होता है, ठीक है। नॉमिनेटेड मतलब कि निर्वाचित होता है 81 और मनोनीत होता है दोस्तों 1, टोटल जो होता है वो 82, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। इसमें झारखंड राज्य की लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है, अब लोकसभा सीटों की संख्या बतानी है दोस्तों, ठीक है। तो ये ऑप्शन देख सकते हो, A option B right answer 14, 14 जो है दोस्तों वो झारखंड राज्य की लोकसभा सीटों की संख्या है। देखिए लोकसभा सीटों की संख्या जो है दोस्तों, तो लोकसभा में सीटें जो हैं वो S C S T O B C को कितने जो अनारक्षित हैं तो उनको जो है कितने अलॉट की गई है सीटें, ठीक है, लोकसभा में, ठीक है। तो मैं बात करता हूँ, देखिए एस सी की बात करें तो एस सी की बात करें तो दोस्तों 1 है, एक सीटें हैं, ठीक है। एस टी की बात करें दोस्तों तो 5 सीटें हैं लोकसभा में, ठीक है। और अनरिजर्व की बात करें दोस्तों, जनरल की अनरिजर्व की बात करें तो 8 सीटें हैं, ठीक है, लोकसभा में, ठीक है। तो आपको इतनी सी बात याद रखनी है। कभी कोई पूछ देता है कि जो है एससी का सीट कितना है, एसटी का सीट कितना है विधानसभा में, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको याद रखना है दोस्तों। हमने एक्स्ट्रा भी देने की बहुत कोशिश करी है, तो जो भी मेरे चैनल पे नए हैं वो लाइक से सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। अरे बहुत कुछ क्या होता है दोस्तों, कभी जो पेड करके क्लास करते हैं, ठीक है, पेड करके क्लास करते हैं, कुछ करना नहीं है दोस्तों आपको तैयारी में, आपको बस डेली कंटिन्यूटी बना के रखना है। मैं जो हूँ वो बेस्ट कंटेंट जो है वो बेस्ट कंटेंट देने की कोशिश करूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि झारखंड की राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है। देखिए दोस्तों एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। टोटल जितने भी झारखंड एक अवलोकन, झारखंड का सामान्य परिचय से जितने भी क्वेश्चंस होते हैं इंपॉर्टेंट, वो सारे के सारे क्वेश्चंस यहाँ पे हैं, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं झारखंड की राज्यसभा की सीटों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो एज you know that आपको सब, आप सभी को पता होगा कि ये सिक्स है दोस्तों, ये ऑप्शन भी राइट आंसर, ठीक, ऑफ दिस क्वेश्चन, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो इसमें है कि झारखंड राज्य में प्रमंडलों की संख्या कितनी है। तो अब बताना है दोस्तों कि प्रमंडल कितने हैं, तो आपको, आप सबको पता होगा दोस्तों कि ये पांच प्रमंडल हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं आगे में आएंगे, आपको सब पता हो जाएगा, ठीक है। देखिए झारखंड राज्य के जिलों की संख्या अब कितनी है आपको ये बताना है। तो जिलों की संख्या की बात करें दोस्तों तो डी ऑप्शन देख सकते हो ट्वेंटी फोर, ठीक है। राज्य निर्माण के समय कितने जिले थे दोस्तों आपको ये बताना है, और उसके बाद कितने हुए थे। देखिए राज्य निर्माण जब टू थाउजेंड में हुआ था दोस्तों तो उस समय जो है <clears throat> अठारह जिले थे, ठीक है, एटीन डिस्ट्रिक्ट थी, ठीक है, अठारह जिले थे, ओके। उसके बाद जो है दोस्तों प्लस सिक्स एड ऑन किया हुआ है, तो अठारह छः चौबीस, ठीक है। तो सिक्स एड ऑन जो किया हुआ है दोस्तों मैं आपको अभी आगे क्वेश्चंस में क्लियर करूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। देखिए झारखंड में अनुमंडलों की संख्या, अब आपको बताना है कि झारखंड में अनुमंडल कितने हैं, ठीक है। तो ये देख रहे हो फोर्टी फाइव, तो पैंतालीस जो है दोस्तों अनुमंडलों की संख्या है हमारे झारखंड में, ठीक है। देखिए राज्य निर्माण के समय कितने अनुमंडल थे आपसे ये भी पूछ सकता है। तो देखिए राज्य निर्माण के समय दोस्तों अनुमंडल की संख्या थी वो थर्टी थ्री, तैंतीस ही अनुमंडल थे, ठीक है। और उसके बाद जो है दोस्तों दस दोबारा जो है एड ऑन किया गया फिर बाद में ट्वेल्व, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि झारखंड में प्रखंडों की संख्या कितनी है। अब आपको बताना है कि प्रखंड ब्लॉक्स, प्रखंड कितनी है दोस्तों झारखंड में। तो मैं आपको बता दूं कि जो ये ऑप्शन देख सकते हो टू सिक्सटी थ्री, ठीक है, और टू सिक्सटी थ्री है जो न्यू एड ऑन हुआ था दोस्तों झारखंड जो झरिया है, झरिया प्रखंड का जो धनबाद, धनबाद नगर निगम में विलय के बाद जो है दोस्तों वो टू सिक्सटी थ्री हुई थी, ठीक है। आपको पता होगा, ठीक है। ये two thousand nineteen twenty Jharkhand economy, Jharkhand economy survey के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। बात करते हैं कि झारखंड राज्य के अधिसूचित प्रखंडों की संख्या कितनी है। अधिसूचित प्रखंडों की संख्या, ओके। तो यहाँ पे बी ऑप्शन देख सकते हो एक सौ एक सौ बारह है, ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों जिला परिषदों की संख्या बतानी है आपको, ओके। तो जिला परिषदों की संख्या आपको जो है वो ट्वेंटी फोर याद रखना है, ठीक है, जिला परिषदों की संख्या, ठीक है। अब देखिए जिला जो है डिस्ट्रिक्ट हमारे कितने हैं दोस्तों, झारखंड के में डिस्ट्रिक्ट कितने हैं, ट्वेंटी फोर, ओके। तो जिला परिषद की संख्या कितनी है, ट्वेंटी फोर, याद हो गए ना, ठीक है। तो ऐसे ही कोरिलेट करके आप जो है कॉन्सेंट्रेट होकर पढ़ोगे आपको सब समझ में आ जाएगा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और ये ये क्वेश्चंस, ये जो क्वेश्चंस हैं ये इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ, हमने अभी कुछ क्वेश्चंस में हमने आपको नहीं बताया कि ये इंपॉर्टेंट है या नहीं है, लेकिन सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत अच्छे तरीके से देखना चाहिए, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं कि झारखंड राज्य में कुल गाँव की संख्या कितनी है। आपसे कोई पूछ देगा कि झारखंड में कुल गाँव की संख्या कितनी है, तो आप नहीं बता पाओगे, ठीक है। लेकिन ये ऑप्शन देख सकते हो बत्तीस हज़ार छः सौ बीस गाँव जो है दोस्तों हमारे झारखंड में टोटल बत्तीस हज़ार छः सौ बीस गाँव है, ओके। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। जो जो इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों मैं आपको बताते चलूँगा, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं कुल वार्डों की संख्या। तो कुल वार्ड की संख्या कितनी है, तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हो डी ऑप्शन, ठीक है। तो 1400 जो है दोस्तों कुल वार्ड की संख्या है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जो झारखंड राज्य की कुल ग्राम पंचायतों की संख्या। अब कुल ग्राम पंचायतों की जो संख्या है दोस्तों वो कितनी है आपको ये बताना है, ठीक है। तो 4559 ये ऑप्शन देख सकते हो, चार हज़ार पाँच सौ उनसठ जो है दोस्तों ग्राम पंचायत हमारे झारखंड में है, ठीक है। और दोस्तों ये जितने भी मैं आपको बता रहा हूँ कि झारखंड राज्य की कुल ग्राम पंचायतों की संख्या कितनी है, तो ये जो है चार हज़ार पाँच सौ उनसठ है। दोस्तों ये जितने भी सर्वे की जाती है मैं आपको बता दूँ तो panchayat dot government dot in पर जो है दोस्तों ये सारे के सारे जानकारी मिल जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है झारखंड के अधिसूचित पंचायतों की संख्या कितनी है, अधिसूचित पंचायतों की संख्या, ओके। तो 2071 सी ऑप्शन देखते हो 2071 जो है दोस्तों अधिसूचित पंचायतों की संख्या है, ओके, ठीक है। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों कि पंचायत समिति की संख्या कितनी है, झारखंड में पंचायत समिति की संख्या कितनी है आपको ये बताना है, ओके। तो देखिए मैं आपको पंचायत समिति की बात करूं तो 212 जो ये ऑप्शन देख सकते हो 212 जो है दोस्तों पंचायत समिति की संख्या है हमारे स्टेट में झारखंड में, ओके। और ये भी जो है दोस्तों panchayat dot government dot in से जो है वो जन, जानकारी प्राप्त की जाती है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो झारखंड में शहरी स्थानीय निकाय निकायों की संख्या कितनी है, शहरी स्थानीय निकायों की संख्या, तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन देखते हो फिफ्टी वन, फिफ्टी वन जो है शहरी स्थानीय निकायों की संख्या है जो 51 है, ओके। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो इसमें जो है कि नगर निगम की संख्या कितने है, झारखंड में नगर निगमों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन देखते हो 9 है दोस्तों, 9 जो है नगर निगम की संख्या हमारे झारखंड में कौन कौन से है मैं आपको बताना चाहता हूँ, <clears throat> ठीक है दोस्तों। पहली बात तो रांची है, ठीक है, फिर दोस्तों धनबाद है, ओके, फिर देवघर है, हाँ, फिर उसके बाद आदित्यपुर है, ठीक है, आदित्यपुर है, फिर चास है, ओके, फिर मेदिनीनगर है, ठीक है, मेदिनीनगर, और फिर हजारीबाग है दोस्तों, हजारीबाग, मानगो और गिरिडीह, ठीक है। तो ये ये तीन जो है नौ जो हो गए दोस्तों वो हमारे नगर निगम है, रांची, धनबाद, देवघर, आदित्यपुर, चास, मेदिनीनगर, हजारीबाग, मानगो, गिरिडीह। तो क्वेश्चंस यहाँ से पूछते हैं और ये जो क्वेश्चंस है दोस्तों वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ झारखंड में नगर परिषदों की संख्या कितनी है। नगर परिषदों की संख्या की बात करें तो दोस्तों ट्वेंटी वन को, ट्वेंटी वन है, ठीक है। और ये दोस्तों झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2019-20 के हिसाब से जो है वो की गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और दोस्तों यहाँ जो है आप, आपको बताना है कि झारखंड राज्य की नगर पंचायतों की संख्या। अब बताना है नगर पंचायतों की संख्या, तो यहाँ पे जो है दोस्तों वो ट्वेंटी है, बीस है, ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सब देख लेना है दोस्तों, क्वेश्चन जो है उस आ, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए, लास्ट तक आप बने रहो मेरे साथ। क्वेश्चन जो है मैं दावा करता हूं कि अगर आप इस सीरीज़ को आपने देख लिया तो jharkhand ka parichay से एक भी क्वेश्चन अगर आपको छूटते हैं तो आप मेरे को बताना, आपको कहीं भी पेड देने की ज़रूरत नहीं है और धासु जो चैनल है उसको सर्च करने और देखने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है वो यहाँ से आप टोटल कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों झारखंड में जो अधिसूचित क्षेत्र हैं वो कितनी है, तो एक है दोस्तों, ठीक है, एक ही है जो अधिसूचित क्षेत्र समिति है झारखंड में, ठीक है, आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। ये भी झारखंड इकोनॉमी सर्वे 2019-20 के हिसाब से ली गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट है रांची नगर निगम की स्थापना कब हुई थी। रांची नगर निगम की स्थापना आपको बताना है दोस्तों। देखिए एक क्लू देता हूं मैं आपको। देखिए जब पंद्रह सितंबर है ना, तो अक्टूबर नवंबर दो महीना पीछे ले लो, जो झारखंड राज्य का जब गठन हुआ था तो दो महीना पीछे ले लो, दैट मीन्स पंद्रह सितंबर, ओके। और बात करते हैं कि ईस्वी सन के बारे में, तो दोस्तों ये जो है 1979, ये जो है 1979, ठीक है, आपको बस इतनी से याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और ये दोस्तों ये भी जो है वो इम्पोर्टेंट है, ये क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, झारखंड में कुल शहरों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो कुल शहरों की संख्या भी हमें जाननी है, तो टू टू एट, दो सौ अट्ठाईस जो है दोस्तों हमारे झारखंड में कुल शहरों की संख्या है, ठीक है, ओके। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, झारखंड राज्य में एक लाख से दस लाख तक नगरीय जनसंख्या वाले जिले कितने हैं, ठीक है। आपको बताना है झारखंड में जो एक लाख से दस लाख तक जो नगरीय जनसंख्या है तो वो जो है जिले जो है कितनी है दोस्तों, आपको ये बताना है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि दस हैं दोस्तों, ठीक है, टेन है जो झारखंड राज्य में एक से दस लाख तक नगरीय जनसंख्या वाले जिले हैं जो वो दस हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है। बोकारो है, ठीक है, रामगढ़ है, सरायकेला खरसावां है, ओके, कोडरमा है, ठीक है, देवघर है, हजारीबाग है, ओके, वेस्ट सिंहभूम है, ठीक है, वेस्ट सिंहभूम मतलब कि पश्चिमी सिंहभूम, फिर साहेबगंज है दोस्तों, ठीक है, फिर पलामू है, ओके, फिर गिरिडीह है दोस्तों, आपको याद रखना है, ठीक है, गिरिडीह।
तो बोकारो, रामगढ़, सरायकेला, खरसावां, कोडरमा, देवघर, हजारीबाग, पश्चिमी सिंहभूम, साहेबगंज, पलामू, गिरिडीह, ये सारे के सारे हैं जो दोस्तों एक लाख से दस लाख तक नगरीय जनसंख्या वाले जिले हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में है दोस्तों कि झारखंड राज्य में कुल महानगरों की संख्या कितनी है। झारखंड राज्य में कुल महानगरों जो महानगरों महानगर की बात करें दोस्तों तो तीन है दोस्तों, ठीक है। तीन कौन कौन से हैं मैं बताना चाहता हूँ। धनबाद है दोस्तों, ठीक है, जमशेदपुर है दोस्तों और रांची है, ठीक है। तो ये महानगर हैं दोस्तों। आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए कि इनमें से कौन सा महानगर है, तो करके दे देगा धनबाद, बोकारो, गिरिडीह, जमशेदपुर ऐसे करके दे देगा, ठीक है। तो उनमें से कोई एक होगा जो धनबाद, जमशेदपुर, रांची होगा। तो ऐसे भी क्वेश्चंस बनते हैं कि तो महानगरों की संख्या जो है दोस्तों वो तीन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। बात करते हैं छावनी बोर्ड। छावनी बोर्ड की संख्या कितनी है? एक ही है जो रामगढ़ में है, ठीक है, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों आप बताना है कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो एनएच होता है वो राष्ट्रीय राजमार्ग की जो लंबाई है दोस्तों वो कितनी है झारखंड में, ठीक है, आपको ये बताना है। तो 3400 किलोमीटर, ठीक है, 3400 किलोमीटर। देखिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पे झारखंड की राजकीय राजमार्ग की लंबाई कितनी है। झारखंड की राजकीय राजमार्ग की लंबाई की बात करें दोस्तों एक हज़ार दो सौ बत्तीस किलोमीटर है, आपको याद रखना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी जल्दी कर लेते हैं दोस्तों। I have no time and and I am no also you have no time. देखिए विश्वविद्यालय की बात करें, विश्वविद्यालय की बात करें दोस्तों, यूनिवर्सिटीज़ की बात करें झारखंड में तो कितनी है आपको ये बताना है। तो मैं आपको बता दोस्तों कि दस, नौ, उन्नीस, बीस, इक्कीस, तो ये ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन है दोस्तों, इक्कीस है, ठीक है, इक्कीस है। कौन आ, कितने हैं दोस्तों मैं आपको बता दूं। देखिए सेंट्रल जो यूनिवर्सिटी है ना, सेंट्रल यूनिवर्सिटी झारखंड में सिर्फ एक है, ओके। बात करते हैं कि स्टेट यूनिवर्सिटी कितनी है झारखंड में, तो वो दस हैं, ठीक है, दस स्टेट स्टेट्स हैं और सेंट्रल वन है। और जो है डीम्ड यूनिवर्सिटी, डीम्ड होता है दोस्तों क्या होता है मैं आपको बताना चाहता हूँ। डीम्ड जो होता है वो प्राइवेट और निजी, मतलब प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों मिलके मत जो बनाते हैं यूनिवर्सिटीज़ को उसको डीम्ड बोलते हैं, ठीक है। तो वो, वो कितने हैं, डीम्ड वन है, और निजी जो प्राइवेट हैं दोस्तों वो कितने हैं, तो वो नाइन है। टोटल मिला के जो है दोस्तों इक्कीस हैं, ठीक है। सेंट्रल वन है, केंद्रीय एक है, राज्य का दस है, डीम्ड यूनिवर्सिटी वन है और निजी जो है दोस्तों वो नौ है, ठीक है, आपको याद रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों इसमें बताना आपको झारखंड की राजकीय भाषा जो प्रथम है वो कौन सा है, ठीक है। तो आप सभी को पता होगा हिंदी है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछे गए हैं क्वेश्चन हैं, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों कि राजकीय भाषा जो द्वितीय है दोस्तों वो कौन सी है। तो मैं आपको बता दूं कि ये तो आ, कौन सी है, कौन सी है बताओ दोस्तों। उर्दू है, संथाली है, पंचपरगना है, कौन सा है?
तो ये सारे के सारे क्वेश्चन उपयुक्त में से सभी। देखिए उर्दू सोलह जो है राजकीय भाषा द्वितीय में जो आते हैं दोस्तों, सोलह भाषाएं आती हैं, सोलह भाषाएं आती हैं द्वितीय भाषाएं में हमारे झारखंड में, ठीक है। कौन कौन से आते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ। सोलह, उर्दू, संथाली, बांग्ला, उड़िया, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, खोरठा, पंचपरगनिया, नागपुरी, मगही, भोजपुरी, मैथिली, अंगिका, ठीक है। ये सारे के सारे जो सिक्सटीन लैंग्वेजेस हैं हमारे झारखंड में, ये बोले जाते हैं, ठीक है, क्षेत्रीय भाषा जो सेकंड लैंग्वेज है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, झारखंड का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो आपको बता देना चाहता हूँ कि जो है दोस्तों, सॉरी, ये जो है जमशेदपुर है दोस्तों, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो शहर है दोस्तों जमशेदपुर है झारखंड का, आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो झारखंड के प्रमुख औद्योगिक नगर कौन सा है? प्रमुख औद्योगिक नगर की बात करें तो कौन सा है? जमशेदपुर और धनबाद, बोकारो और हजारीबाग, या केवल ए, या फिर ए और बी दोनों। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन आप डी ऑप्शन देख सकते हो, D option be right answer of this question. देखिए क्या है कि जो हमारे प्रमुख औद्योगिक नगर है दोस्तों वो आ, पांच औद्योगिक नगर हैं, चार औद्योगिक नगर हैं, ठीक है। जमशेदपुर, धनबाद है और बोकारो और हजारीबाग है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ये औद्योगिक नगर हैं, इंडस्ट्रीज एरिया है, ठीक है। चलिए बात करते हैं झारखंड गठन के बाद निर्मित जिलों की संख्या कितनी है। तो मैंने आपको बताया था दोस्तों, तो ये सिक्स था, ठीक है, छः था, ठीक है, क्योंकि पहले तो अठारह था, ठीक है। झारखंड गठन के बाद अठारह हुआ, उसके बाद उसके बाद जो छः हुआ तो हो गया कितना, चौबीस, ठीक है। तो जिला जो है अभी ट्वेंटी फोर है, ठीक है। तो सिक्स जो है दोस्तों कौन कौन एड ऑन हुए हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो देखिए लातेहार, लातेहार है, सिमडेगा है, ठीक है, जामताड़ा है दोस्तों, ओके, सरायकेला खरसावां है, और फिर खूंटी है दोस्तों, और फिर रामगढ़ है, ठीक है। तो आपको छः जो है आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है झारखंड में सर्वाधिक प्रखंड वाले तीन जिले कौन से हैं? तो झारखंड में सर्वाधिक प्रखंड वाले तीन जिले, ठीक है, आपको बताना है जो सबसे ज़्यादा प्रखंड रखता है जिला वो कौन कौन से हैं, ठीक है। तो देखिए ये ऑप्शन में देख सकते हो कोल्हान, पलामू, गढ़वा, पलामू, गढ़वा, रांची, ठीक है, उत्तरी छोटा नागपुर, कोल्हान, गढ़वा, रांची, पलामू, उत्तरी छोटा नागपुर, कौन सा है दोस्तों आपको बता, बताना है। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि पलामू, गढ़वा और रांची है, ठीक है। ये बी ऑप्शन देख सकते हो, पलामू, गढ़वा और रांची जो है दोस्तों मैक्सिमम जो है प्रखंड वाले तीन डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है, आपको याद रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। देखिए सर्वाधिक जिला वाला प्रमंडल कौन सा है? अब सर्वाधिक जिला वाला प्रमंडल बताना है दोस्तों कौन सा है, तो यहाँ पे एक ही है जो उत्तरी छोटा नागपुर है, और यहाँ जो है दोस्तों सेवन प्रखंड है, ठीक है, आपको याद रखना चाहिए सेवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों झारखंड का सबसे कम जिला वाला प्रखंड प्रमंडल कौन सा है? तो अब बताना कि झारखंड का सबसे कम जिला वाला प्रमंडल जो है दोस्तों वो कौन सा है? तो यहाँ पे दो ही है, पलामू एवं कोल्हान।
पलामू और कोल्हान, ठीक है, आपको याद रखना है। और कोल्हान जो है, कोल्हान जो है राज्य का नवीनतम प्रमंडल है, आपको याद रखना कि ये जो है दोस्तों न्यू प्रमंडल है, ठीक है, कोल्हान। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो न्यू प्रमंडल है अभी आ, सबसे कम जिला वाला प्रमंडल का, वो कौन सा है, तो वो कोल्हान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। क्वेश्चन हमने एक्स्ट्रा बहुत कुछ देने की कोशिश करी है दोस्तों, ठीक है, एक्स्ट्रा हमने बहुत कुछ देने की कोशिश करी है, तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना दोस्तों, ताकि जो है आपके चाहने वाले, आपके मित्र, आपके दोस्त जो भी हों वो यहाँ इस चैनल से बेनिफिट उठा सकें और अपने एग्जाम्स को क्लियर कर सकें, ठीक है। चलिए क्वेश्चन जो है दोस्तों, ये क्वेश्चन देख सकते हो, इसमें लिखा गया है कि झार पूछा गया कि झारखंड का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र वाला जिला कौन सा है। अब संसदीय क्षेत्र वाला जो सबसे बड़ा जिला है आपको पता होना चाहिए कि वेस्ट सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम जो है दोस्तों वो सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र वाला जिला है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में सबसे झारखंड सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र, अब बताना है कि सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र जो है दोस्तों किस जिले का है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये चतरा है दोस्तों। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आपको पता होना चाहिए, आई you know that. देखिए क्वेश्चन की बात करें, झारखंड में अनुसूचित जनजाति की संख्या अब कितनी है। अनुसूचित जनजाति की बात करें दोस्तों तो थर्टी टू है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क्स कर लो। तो ये झारखंड में अनुसूचित जनजाति की संख्या है वो थर्टी टू है, ओके। अब बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे बात करें झारखंड में आदिम जनजाति की संख्या अब कितनी है, तो सिक्स है दोस्तों, ठीक है, सिक्स है, आपको याद रखनी चाहिए। नहीं सॉरी एट है दोस्तों, ठीक है। तो झारखंड में आदिम जनजाति की संख्या जो है दोस्तों वो एट है, ठीक है, सॉरी एट है, ओके एट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं और सिक्सटी टू क्वेश्चन देख लेते हैं। झारखंड police का ध्येय वाक्य क्या है? तो झारखंड police का ध्येय वाक्य क्या है? कर्म ही लक्ष्य, सेवा ही धर्म, कर्म ही धर्म, सेवा ही लक्ष्य, कौन सा है दोस्तों? तो सेवा ही लक्ष्य, आप यहाँ पे देख सकते हो डी ऑप्शन, सेवा ही लक्ष्य, D option B right answer question. तो क्वेश्चन इस तरीके से आपको क्लोज दे देगा, ठीक है, क्वेश्चन जो है आपको क्लोज दे देगा और आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो क्वेश्चन जो ऐसे इस तरीके के एग्जाम्स में जो है दोस्तों क्वेश्चन सटीक देते हैं ना, और एक ही एग्जाम्स जिसमें है वहाँ जो है क्वेश्चंस कुछ मॉडरेट देने के चांसेस होते हैं, मॉडरेट हाई और कुछ कुछ ईजी होते हैं, ठीक है। तो तीनों जो है मिला के क्वेश्चंस दी जाती है, ईजी, मॉडरेट और हाई। तो अभी जो है मॉडरेट का ज़्यादा चांसेस हैं, कुछ क्वेश्चन जो है कुछ क्वेश्चंस हाई होंगे और कुछ क्वेश्चंस ईजी होंगे, बाकी मॉडरेट जो है वो पूछने के चांसेस ज़्यादा हैं सीजीएल में, ठीक है। अब बात करते हैं झारखंड राज्य में police थानों की संख्या कितनी है। अब बताना है कि police स्टेशन कितनी है हमारे झारखंड राज्य में, तो फोर ट्वेंटी सेवन, ठीक है, फोर ट्वेंटी सेवन, चार सौ सत्ताईस है। तो आपको फोर ट्वेंटी सेवन से याद रखना है, फोर इंटू ट्वेंटी सेवन से याद रखना है कि फोर ट्वेंटी सेवन जो है वो राज्य की police थाने हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट है झारखंड राज्य में केंद्रीय कारा की संख्या, मतलब सेंट्रल जेल जो है दोस्तों, झारखंड में सेंट्रल जेल कितनी है? तो आप सभी को पता होगा कि पाँच है दोस्तों। पाँच कौन कौन से हैं मैं आपको जल्दी जल्दी से बता देना चाहता हूँ।
देखिए बिरसा मुंडा पहले तो है बिरसा मुंडा सेंट्रल, ओके, फिर है दुमका सेंट्रल, ओके, फिर है जयप्रकाश, फिर है जयप्रकाश सेंट्रल जेल जो हजारीबाग में है, और फिर है दोस्तों पलामू, ठीक है, पलामू सेंट्रल जेल है, फिर एक घाघी डी केंद्रीय कारा है जो जमशेदपुर में है, ठीक है, घाघी डी, ओके। तो बिरसा मुंडा हो गया, दुमका केंद्रीय कारा हो गया, ठीक है, जयप्रकाश केंद्रीय कारा जो हजारीबाग में है, फिर पलामू सेंट्रल हो गया, फिर घाघी डी जो जमशेदपुर में है, ठीक है, आपको याद रखना है। पांच जो है वो केंद्रीय कारा है हमारे स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, राज्य में डाकघरों की संख्या कितनी है, ठीक है, डाकघर बताना है आपको, ठीक है, पोस्ट ऑफिस बताना है कितनी है दोस्तों। तो ये जो है तीन हज़ार पंचानवे, थ्री जीरो नाइन फाइव जो है दोस्तों वो हमारे डाकघरों की संख्या है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू कब हुआ था? ये क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। तो राज्य में पहली बार जो राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था दोस्तों वो उन्नीस जनवरी दो हज़ार नौ, ठीक है, तो उन्नीस जनवरी दो हज़ार नौ को हुआ था। अभी तक आपको बताना है कि कितने झारखंड में जो है वो कितने बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो आई थिंक समथिंग वो तीन हो चुका है, ठीक है, आप देख लेना तीन होगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। और नेक्स्ट जो है दोस्तों, तो यहाँ पे जो है दोस्तों जो सेशन इंड होता है, आई होप कि आपने बहुत कुछ गेन किया होगा दोस्तों, बहुत कुछ एंजॉय किया होगा हमारे सेशन से। तो आपको जो है मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अभी जो है हम लोग झारखंड का परिचय हमने कंप्लीट कर ली है और यहाँ से क्वेश्चंस आपको छूटने वाले नहीं हैं, आप यकीन मानो, ठीक है। एक्सपेक्टेड प्लस प्रीवियस क्वेश्चन दोनों थे दोस्तों। आप अगर इस सीरीज़ को देखते हो, इस वीडियोज़ को देखते हो पूरा, तो यहाँ से क्वेश्चन नहीं जाने वाले हैं झारखंड के परिचय से, आप निश्चिंत रहो इसके लिए, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस चैनल पे जो है वो एसएससी, रेलवेज है ना, बैंकिंग, ठीक है, स्टेट्स एग्जाम्स, ये सारे के सारे जो है यहाँ पे तैयारी की जाती है। तो तैयारी दैट मीन्स जो है सिलेबस मैं कवर करवाता हूँ, तो टॉपिक वाइज कवर करवाता हूँ, ठीक है। टॉपिक वाइज कवर करने का मतलब है कि बहुत ऐसे तरीके होते हैं दोस्तों सिलेबस को अपने कवर करने के, ऐसे तरीके होते हैं, या तो फिर स्टार्टिंग से आप सिलेबस को कवर करो, या तो फिर टॉपिक वाइज, जो टॉपिक वाइज सिलेबस आपने देखा होगा तो टॉपिक क्या-क्या पूछते हैं, तो ये सारे टॉपिक उठा के मैं कवर कराने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से बहुत कुछ बेनिफिट मिलने, मिलने वाला है दोस्तों। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, जो नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आपको वीडियोस जो है आप, आप तक पहले पहुँच सके, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में मिलते हैं और इसी तरीके के क्वेश्चन सीरीज मैं आपको कंप्लीट कराता रहूँगा जब तक एग्जाम आपका नहीं होता है दोस्तों। सारे टॉपिक सारे चैप्टर को मैं कवर करवाऊंगा झारखंड जीएस का, ठीक है। उससे रिलेटेड उसके बाद जो है नॉर्मल जो जीएस होता है वो साइंस हो गया, ठीक है, रीजनिंग हो गया, ये सारे के सारे जो है वो इस चैनल पे कवर होंगे झारखंड जीएस रिलेटेड और झारखंड सीजीएल से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।